नमस्कार, मैं गौरी रानी और आप देखना शुरू कर चुके हैं The HD News. चारा घोटाले से लेकर भ्रष्टाचार के कई मामलों को उजागर करने वाले राजनीति के चाणक्य सरयू राय ने अपनी एक किताब लॉन्च की है, जिसका नाम इन्होंने लम्हों की खता रखा है। इस किताब की लॉन्चिंग के बाद झारखंड की सियासत में तूफान मच गया है। आखिर इस लम्हे की खता में ऐसी कौन सी खता हो गई जिससे राजनीतिक पारा इतना हाई है? इन तमाम मुद्दे पे बात करने के लिए हमारे साथ खुद सरयू राय जी मौजूद हैं। सर, बताएं इस किताब के बारे में।
किताब के बारे में तो कल हमने विमोचन किया, उसमें बताया, अखबारों ने छापा है। ये किताब लिखकर हमने अपने क्षेत्र की जनता के साथ एक चुनावी वादा पूरा किया है और भारतीय जनता पार्टी का जो राष्ट्रीय नेतृत्व है वो हमारी बातों पर भरोसा नहीं करके रघुवर दास जी की बातों पर भरोसा करते रहा है। तो उसके सामने मैंने सारे बिंदुओं को रखा है कि तथ्य क्या है, आप देख लीजिए और इसकी मीमांसा करिए।
आपकी किताब की लॉन्चिंग के बाद से झारखंड की सियासत में एक तूफान मच गया है। तरह तरह की बातें हो रही, चाहे सरयू राय, आपने जो किताब लिखा है उसमें रघुवर दास जी ने कहा है कि ये तमाम बातें जो है वो झूठी है, ऐसी इसमें किसी तरह की कोई सच्चाई नहीं है। कोर्ट ने भी क्लीन चिट दे दिया है।
रघुवर दास जी बता दें कि किस कोर्ट ने किस डेट को किस मुकदमे में उनको क्लीन चिट दिया है। किसी कोर्ट ने इस मामले में क्लीन चिट नहीं दिया है। रघुवर दास जी का दोष यही है कि हाईकोर्ट के आदेश से पहले रांची का सीवरेज ड्रेनेज का डीपीआर बनाने वाले जो कंसल्टेंट काम कर रहे थे उनको उन्होंने आनन फानन में गलत तरीके से हटा दिया। उसके बाद एक नए कंसल्टेंट को बहाल किया, उसकी बहाली में अनियमितता हुई है, उसकी बहाली में पक्षपात हुआ है। विधानसभा में मामला उठा, उन्होंने विधानसभा में झूठ बोला, तथ्य को छुपाया। विधानसभा की जांच समिति बनी, उनके विभाग ने सहयोग नहीं किया। जांच समिति ने कहा कि तकनीकी जांच कराइए। जब तकनीकी जांच की बात आई तो उन्होंने अपने ही विभाग के चीफ इंजीनियर की अध्यक्षता में दो लोगों की कमेटी बना दी। उस कमेटी ने कहा कि सब ठीक हुआ है। तो रघुवर दास जी यहाँ तक मंत्री थे, उन्होंने एक गलती किया, गलती के लिए विधानसभा में झूठ बोला, एक समिति बनाकर उसको प्रभावित किया और एक समिति बनाकर उस पर लिपापोती किया। अब उसके बाद जितनी जांच हुई, विधानसभा की कार्यान्वयन समिति ने जांच किया, उन्होंने जांच में अड़ंगा लगाया, जांच नहीं होने दिया जाए ये कोशिश किया। उसके बाद कार्यान्वयन समिति की अनुशंसा आई, उसमें दोषी पाया गया उनको। उसके बाद 5 अभियंता प्रमुखों की समिति ने जांच किया, उसने कहा ये गलत हुआ है। उसके बाद निगरानी विभाग के तकनीकी सेल ने जांच किया, उसने कहा गलत हुआ है। तो इतने जगह गलत ठहराने के बाद अगर आज वो कह रहे हैं कि सब ठीक हुआ है तो मैं तो बात की बात को छोड़ देता हूँ, कैसे पेमेंट हुआ, किसने किया। जब तक ये मंत्री थे तब तक अपनी गलती को छुपाने के लिए, उस पर पर्दा डालने के लिए उन्होंने नाजायज़ कोशिश किया, और अब कह रहे हैं क्लीन चिट मिल गया है तो इससे बड़ा झूठ कोई नहीं हो सकता। वो ये बता दें किस मुकदमे में, किस कोर्ट ने, किस तारीख को कब क्लीन चिट दिया है उनको।
अच्छा सर, आप एक जनप्रतिनिधि हैं, आप काफ़ी बिजी रहते हैं, इसके बावजूद आपने किताब लिखने का आपको समय कब मिल गया?
मिल जाता है, जो भी 2-4 घंटे मिलते हैं। थोड़ा लॉकडाउन हुआ, समय मिला था, बस लॉकडाउन 1-2 में लिखा हमने, और उसमें प्रेस बंद था, प्रेस खुला, किताब छप गई।
कब से लिख रहे थे ये लम्हे? तो राजनीति में अपनी बात बेबाकी से रखने वाले सरयू राय ने अपने लम्हे किताब का जिक्र किया है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों को देखने के लिए देखते रहें the HD news.